मुहासे या एकने त्वचा की एक स्थिति है जो सफ़ेद, काले और जलने वाले लाल दाग के रूप में दिखते हैं। यह लगभग तेरह वर्ष से शुरू होकर तीस वर्ष तक कभी भी निकल सकते हैं। दोस्तों, मैं हूँ एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट, आपका स्वागत है Drx Prabhakar में। दोस्तों, जब Pimple निकलते हैं तो बहुत ज़्यादा पेन हो सकता है। इसके ट्रीटमेंट के बारे में बात करने से पहले हम जान लेते हैं कि ये किस कारण होता है और कितने प्रकार के होते हैं, जिससे आप भी पता लगा सकते हैं कि मुझे कौन सा Pimple हुआ है और क्या अवॉइड करेंगे तो बार बार Pimple नहीं होगा। दोस्तों, इसके टाइप के बारे में बात करें तो ये तीन प्रकार के होते हैं। पहला है कामेडोनिका। यह किशोर अवस्था यानी जब आप तेरह, चौदह या पंद्रह के होते हैं तो इसे माइल्ड एक्ने या हल्के मुहासे कहा जाता है। इस श्रेणी में ब्लेड हेड और वाइट हेड्स आते हैं। दूसरा है आपका पस्टल्स एक्ने। इसको मॉडरेट एक्ने या मध्यम मुहासे कहा जाता है। इसमें आपको Pimple के चारों ओर हल्का स्वेलिंग और हल्का पस दिखाई देता है। आपका तीसरा एक्ने है nodules एक्ने। यह काफ़ी गंभीर हो सकता है। इसमें इसके अत्यधिक सूजन और अत्यधिक पीले रंग का पस जमा होता है। एक्ने होने के कारण की बात करें तो जब sebaceous glands से निकलने वाला स्राव रुक जाता है तो स्किन में जो छोटे छोटे छेद होते हैं या जो बालों के जड़े होते हैं जिससे स्राव निकल नहीं पाता तो फुंसी के रूप में इकट्ठा होकर बन जाता है। इसे एक्ने वेलगेरियस भी कहते हैं और इसमें जब पस भर जाता है तो Pimple कहते हैं। अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक नहीं है तो आपको चेहरे पर मुहासे आ सकते हैं और आपका ज़्यादा गर्म चीज़ लेते हैं जैसे मीट, मछली, फास्ट फूड, और जब आप बॉडी में हार्मोन चेंजेस होते हैं तब भी आपको ये हो सकता है। अगर आप स्किन पर पहले से ही मुहासे हैं और आप ज़्यादा टेंशन में रहते हैं तो आपको और अधिक pimples निकल सकते हैं। इसके ट्रीटमेंट के बारे में बात करें तो आपको खाली पेट पेंटा चालीस एम जी लेना होता है। अगर इस दौरान आपको ज़्यादा गैस की समस्या रहती है तो साथ में उसके बाद से एजिथ्रोमाइसिन 500 सौ एम जी दिया जाता है। जब ज़्यादा pimples हो जाते हैं और स्वेलिंग हो जाती है तो ये एजिथ्रोमाइसिन 500 सौ एम जी पाँच दिनों के लिए ओडी दिया जाता है। और साथ में और ज़्यादा दिक्कत है तो Pimple से ज़्यादा स्वेलिंग है और पस निकल रहा है तो डॉक्सीसाइक्लिन बीडी दिया जाता है। इसी के साथ आपको बी कॉम्प्लेक्स ओडी दिया जाता है और साथ में ही स्पेशल में एक्ने के लिए डी एक्ने मेडिसिन दिया जाता है। इसमें आइसोट्रेटिनॉल होता है जो टीडीएस लेना होता है। टीडीएस मतलब सुबह दोपहर शाम। इसी के साथ डी एक्ने सॉप से दो से तीन बार फेस को वॉश करना होता है और रात में क्लिंडामाइसिन के कॉम्बिनेशन में बहुत सारे क्रीम आते हैं, उसे नाइट में लगाते हैं तो आपका Pimple पूरी तरह से 20 से 25 दिन में ठीक हो जाएगा। दोस्तों, किसी भी दवा को आप डॉक्टर के देख रेख में ही लें, क्योंकि ये दवाएं, बहुत सी दवाएँ जो हैं वो प्रिस्क्रिप्शन नीडेड है और इनका साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है। दोस्तों, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ नए।